Welcome back everyone. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वुमेन्स का जो मैच खेला जाएगा इंग्लैंड वर्सेस पाकिस्तान के बीच, इसके बारे में। तो काफ़ी लोगों ने मुझे मैसेज भी किया था। ये मैसेज तो मुझे जैसे मैंने फर्स्ट आईपीएल की वीडियो डाली वैसे ही आ गया था कि भाई हमें सेकंड मैच की भी वीडियो चाहिए। लेकिन फिर ये जो जैसे ही आईपीएल का भी मैच स्टार्ट हुआ है ना भाई, मैच वो जब वो लाइनअप आई तुरंत के तुरंत लोग मैसेज कर रहे हैं। ये यही होता है भाई, जब लोग ज़्यादातर एक्टिव पता है कब होते हैं, टॉस हो जाती है ना, फिर वो शायद वो जो Dream11 अलार्म बजाता है, आईपीएल का साउंड लगा के नोटिफिकेशन देता है ना, तब लोगों को पता लगता है कि अरे यार मैच का टाइम हो गया। फिर जैसे लोग देखते हैं वैसे मुझे मैसेज कर दिया कि भाई आईपीएल ही नहीं वुमेंस का मैच भी है, ध्यान देना। तो भाई मैं अपना काम कर रहा हूँ, मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए, तो आप भी अपना काम कर देना। और आपका काम सिंपल है, आपका काम है सिर्फ वीडियो को लाइक करना। मेरे तो दो काम है, पहला तो वीडियो के अंदर सारी चीज़ों के बारे में बताना कि कब इन्वेस्टमेंट करो, कौन ट्रम्प कार्ड है, सारी चीज़ें मैं ये बताऊंगा यहाँ पे। फिर दूसरा मेरा काम स्टार्ट होता है टॉस के बाद टीम देके आपको एक तरफा जिताना। तो मैं अपने दोनों काम कर रहा हूँ, आपका एक काम है जो भी सिर्फ लाइक करना, लाइक जरूर कर देना जो वीडियो को देख रहे हैं। अगर आपको इस मैच में एक तरफा जीतना है ना, तो आपको सबसे पहले ध्यान रखना है टॉस का। जिस बंदे ने टॉस को ध्यान रखा ना, वो हार ही नहीं सकता इस मैच में, गारंटी है मेरी। अब आप रीज़न पूछोगे ना तो वो मैं आगे बताऊंगा क्या रीज़न है ऐसा कि टॉस इतनी बड़ी और इतनी इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगी। तो कर देता हूँ वीडियो स्टार्ट, ज़्यादा लंबा करने से कोई मतलब है नहीं। बाकी हाँ, मैं ये ज़रूर बता देता हूँ, जिन लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो चाहे आईपीएल की टीम हो चाहे अदर मैचेस की टीम हो, मैं आपको देता टेलीग्राम चैनल पे ही हूँ। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में टेलीग्राम का मैंने लिंक दिया हुआ है, ज्वाइन कर लेना। और बहुत सारे ऐसे मैचेस होते हैं जिसके अंदर मैं वीडियो नहीं बनाता हूँ लेकिन आपको टीम देता हूँ। और बहुत मैच तो ऐसे भी होते हैं जिसमें मैं टेलीग्राम पे भी टीम देता नहीं देता हूँ, लेकिन मेरे कुछ जो खास लोग हैं ना जो मुझे मैसेज करते रहते हैं, बहुत लोगों ने मुझे अभी जो मैचेस में मैं श्रीलंका गया हुआ था आपको पता होगा, लेकिन मैं खेल रहा था, पता होगा ना कितना इन्वेस्टमेंट मैं करता हूँ। जो मुझे जानते हैं उनको पता है मैं कितना इन्वेस्ट करता हूँ, जो नहीं जानते उनको शायद ये चीज़ समझ में नहीं आए। तो अभी लखनऊ और दिल्ली वाले मैच में भी है ना, एक करोड़ रुपए जीता था, एक करोड़ रुपए। अब यकीन तो आपको हो नहीं रहा होगा, स्पेशली उन लोगों को जो मतलब इन्वेस्टमेंट मेरा नहीं जानते हैं, जो जिनको नहीं पता कि मैं कितना इन्वेस्ट करता हूँ। चलो लीग का तो आपको पता ही होगा, लीडर बोर्ड बता देंगे, मैं ड्रीम की विनिंग बताता हूँ आपको। लखनऊ और दिल्ली वाले मैच में बत्तीस लाख रुपए जीता था मैं। और ये टीम है ना, मैंने टेलीग्राम पे उन लोगों को दी थी जिन्होंने मुझे मैसेज किया था भाई टीम। बत्तीस लाख रुपए जीता था, बत्तीस लाख रुपए आपके स्क्रीन पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये ये आज की इस मैच की भी जो टीम होगी ना, वो टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाले है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है। और ये बत्तीस लाख तो सिर्फ Dream11 की है, लीग इलेवन पे तो भाई बहुत जीतता हूँ मैं, बहुत, अब क्या बोलूँ आपको। आ, बाकी हाँ ये ज़रूर बोलूँगा, जिन बंदों ने लीग इलेवन ऐप को डाउनलोड नहीं किया है ना, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अच्छा ऐप है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो स्मॉल लीग खेलते हैं। मेरा जो इन्वेस्टमेंट होगा ना इस मैच में, वो लीग इलेवन पे होगा, ध्यान रखना, लीग इलेवन पे आपको इन्वेस्टमेंट करना है। बाकी Dream11 पे भी खेल रहे हो तो कोई बड़ी दिक्कत तो नहीं है, सेम तरीका है खेलने का, आपको कोई सेवन फोर का तो है नहीं, बट बता रहा हूँ कि मेरा यहाँ पे होगा।
आ, बाकी उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक कर दिया। देखिए मैं आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूँ कि टॉस कितनी इंपॉर्टेंट रोल अदा करेगी, मतलब ये नहीं बताया कि कितनी रो, आ, मतलब रोल किस तरीके से अदा करेगी, बस ये बताया कि हाँ टॉस इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको समझाता हूँ कैसे और क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो पाकिस्तान और इंग्लैंड का मैच है ना, ये सेकंड टी ट्वेंटी मैच है। फर्स्ट मैच पाकिस्तान की टीम हार के आ रही है, ठीक है। इंग्लैंड की टीम 53 रन से जीती थी डिफेंड करके। ये वाला मैच 11 बजे स्टार्ट होगा और यूके के अंदर, नॉर्थन के अंदर ये मैच होगा। फैन कोड पे अगर आपको लाइव मैच देखना है तो फैन कोड पे लाइव आएगा। अब वेन्यू की बात करें ना तो सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ क्लियर कर देता हूँ, थोड़े बारिश के चांस है, थोड़े मतलब ज़्यादा नहीं, मोस्ट प्रोबेबली मैच होगा लेकिन थोड़े चांस है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इंग्लैंड की फॉर्म बहुत अच्छी चल रही है और इंग्लैंड पाकिस्तान से काफ़ी अच्छी टीम है। लास्ट मैच की बात की जाए तो टॉस विनर टीम ने बॉलिंग करी थी। पाकिस्तान की जो टीम थी ना, उन्होंने टॉस जीत के फर्स्ट बॉलिंग ली थी। इस मैच की बात करूँ ना तो मेरे हिसाब से वो टॉस जीत के, चाहे कोई सी भी हो, पाकिस्तान भी होगी ना तो वो भी बॉलिंग ही लेगी, क्योंकि देखिए इंग्लैंड और पाकिस्तान में इंग्लैंड ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो अगर वो बॉलिंग नहीं लेके बैटिंग भी लेती है ना तब भी वो मैच जीत जाएगी। मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, ध्यान रखना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ये इस वीडियो की। पिछले मैच के अंदर अब आप तो खेले नहीं खेले मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बता दूं कि ये मैच दूसरा मैच है। पहला जो मैच था ना उसमें पाकिस्तान की टीम ने टॉस जीत के बॉलिंग करी थी, तो अगर इस मैच में भी टॉस जीत के वो पहले बॉलिंग करती है तो उस केस में आपको इन्वेस्टमेंट कम करना है। क्यों कम करना है? क्योंकि अगर पाकिस्तान ने बॉलिंग करी तो अब आपको पाकिस्तान के कम से कम दो बॉलर तो लेने पड़ेंगे, स्पेशली जो बॉलर डेथ ओवर्स में बॉलिंग करेंगे अगर पाकिस्तान ने बॉलिंग की तो। और फिर वहां से बैट्समैन भी लेने पड़ेंगे इंग्लैंड से और बॉलर भी लेने पड़ेंगे। ऑब्वियस ही बात है ना, क्योंकि इंग्लैंड अच्छी टीम है तो बैटिंग भी अच्छी है उनकी और बॉलिंग भी अच्छी है। तो उस केस में क्या होगा, आप लोग यहाँ से भी फंसोगे, किसको लूँ किसको ना लूँ। फिर पाकिस्तान से कोई बैट्समैन आपकी टीम में हो ही नहीं सकता, कैसे लोगे, क्योंकि वहाँ से ग्यारह प्लेयर होगी तो टीम बनती है ना, तो ग्यारह प्लेयरों के अलावा बारह तो प्लेयर कोई आएगा नहीं आपका। तो पाकिस्तान की बॉलिंग पे आपका गेम फंस जाएगा कि यार यहाँ से बॉलर लूँ, वहाँ से बैट्समैन भी लेने, यहाँ से भी बॉलर लेने, यहाँ के कोई बैट्समैन नहीं है, कैप्टन किसको बनाऊँ, निदा दार को बनाऊँ या किसी अनदर प्लेयर को बनाऊँ, तो बड़ी कंफ्यूजन हो जाएगी। मैं सिंपल सी भाषा में बता दूं, पाकिस्तान की फर्स्ट बॉलिंग पे मैच रिस्की है, पाकिस्तान की फर्स्ट बैटिंग पे बहुत अच्छा मैच है, ध्यान रखना इस चीज़ का, ठीक है। बाकी उसके अलावा बात की जाए यहाँ से पिछले रिसेंट के कुछ मैचेस जो इस वेन्यू पे खेले गए वो पाकिस्तान वाला हटा देना। बाकी देखिए ये कुछ मैचेस है जो इस वेन्यू पे खेले गए थे, ठीक है। बाकी बात करी जाए यहाँ से हम प्लेइंग इलेवन की, तो मेरे हिसाब से तो देखिए सेम लाइनअप होनी चाहिए, लेकिन अगर मान लो कि इनमें कोई चेंज होता है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। माया बाउचर डेनियल वैट के साथ ओपन करने वाली है, एलिस कैप्सी वन डाउन, फिर Heather Knight, Freya Kemp, Amy Jonas, Danielle Gibson, Sophie Ecclestone, Lauren Bell, Sarah Glenn के साथ साथ सीडीन। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है और ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग इस टीम की रहने वाली है। बात करें इनके बॉलिंग अटैक की, भाई इनके कितने मेन प्रॉपर बॉलर हैं, तो Danielle Gibson, Sophie Ecclestone, Lauren Bell, Sarah Glenn और डीन, ये इनकी पांच प्रॉपर मेन बॉलर हैं। छठे नंबर पे फ्रेया केम और सातवें नंबर पे एलिस कैप्सी।
जिसमें मेरे हिसाब से अगर देखिए, क्योंकि जिस तरीके का परफॉर्मेंस पाकिस्तान का आया था, ये दोनों बॉलिंग करवा सकते हैं, क्योंकि देखिए इंग्लैंड को पता है हम आराम से जीतेंगे तो एक्सपेरिमेंट, और क्योंकि तीन ही टी ट्वेंटी मैच की सीरीज है तो ऐसा भी हो सकता है तीन मैच के तो चलो हम ये वाला भी जीत ले, तीसरे मैच में एक्सपेरिमेंट कर लेंगे, इस थिंकिंग के साथ भी जा सकते हैं। या कॉन्फिडेंस है अगर टीम के कैप्टन में तो वो ये भी है कि यार कोई बात नहीं, हम इनको तो आराम से हरा देंगे, हमारे उन बॉलर्स को भी हम ट्राई करें जो बाद में हमें ज़रूरत पड़ने पर काम दे देंगे, जो वर्ल्ड कप अभी आ, मतलब जो भी अदर मैचेस वर्ल्ड कप वगैरह जो भी होते हैं उनके अंदर, ठीक है। तो पांच तो प्रॉपर मेन बॉलर ये है, छठे पे फ्रेया और सातवें पे कैप्सी। कैप्सी ज़्यादातर बॉलिंग तब करेगी जब या तो स्लो विकेट होगा या कोई लेफ्ट हैंडेड प्लेयर सामने टिका रहा हो, ठीक है। उस केस में कैप्सी के बॉलिंग के चांस बहुत ज़्यादा हाई है। बाकी ये इनके बेंच के प्लेयर है, मेरे हिसाब से बेंच में ही रहने चाहिए। बाकी अगर खेलते हैं ना तो उसमें नेट सीवर ब्रंट एक ऐसी प्लेयर है जो सीधी कैप्टन होगी। बाकी देखिए डीन डेनियल गिब्सन और लॉरेन बेल जो है ना पावर प्ले में बॉलिंग करने वाली है और डेथ ओवर्स में इक्लिस्टन आएंगी। टीम अगर फर्स्ट बॉलिंग करती है ना ये इंग्लैंड, तो इक्लिस्टन सबसे बेस्ट स्मॉल लीग की कैप्टन होगी, ध्यान रख के चलना, क्योंकि ये ऐसी बॉलर है जो डेथ में आती है और पाकिस्तान के पास जो है ना टॉप ऑर्डर में फिर भी थोड़े अच्छे बैट्समैन हैं। नीचे की तरफ अगर बैटिंग देखोगे ना पाकिस्तान बिल्कुल ख़त्म है। तो यहाँ से इक्लिस्टन आपके लिए सबसे बेस्ट कैप्टन है अगर टीम पहले बॉलिंग करती इंग्लैंड की टीम। और वीसी पे अगर आप रिस्क ले सकते हो, वैसे तो वहाँ पे नीदादार अवेलेबल है, लेकिन अगर आप रिस्क ले सकते हो तो लॉरेन बेल आपके लिए पावर प्ले में भी आएगी और डेथ में भी आएगी। पावर प्ले में भी विकेट के बहुत ज़्यादा चांस है और पावर प्ले में नहीं भी तो डेथ में तो हर किसी बॉलर को विकेट मिलते हैं। तो वीसी के लिए लॉरेन बेल एक अदर ऑप्शन है, क्योंकि पूरी दुनिया में है ना कैप्टनसी पे फिर भी लोग जा सकते हैं इक्लिस्टन के साथ, लेकिन लॉरेन बेल को कुछ लेंगे कुछ नहीं लेंगे, मतलब ऐसे वीसी। बाकी अब यहाँ से अगर बात करी जाए कि किन प्लेयरों का क्या परफॉर्मेंस है पाकिस्तान के अगेंस्ट, मतलब कौन सी प्लेयर अच्छा करती है, देखिए माया बाउचर की बात करें, पिछले मैच में फ्लॉप रही थी। अब मैं आपको बता देता हूँ इस मैच की सबसे बड़ी ट्रम्प कार्ड प्लेयर, सबसे बड़ी ट्रम्प कार्ड, क्योंकि पिछले मैच में फ्लॉप हुई है ना, उसी वजह से आज की इस मैच में लोगों ने इन पे ध्यान नहीं दे रखा है, लेकिन ओपनर प्लेयर है और कभी भी बड़ी इनिंग खेल सकती है। और इनकी सबसे बड़ी खासियत पता है क्या है, ये विकेट नहीं फेंकती है, ये सबसे बड़ी खासियत है इनकी। तो इस मैच की सबसे बड़ी ट्रम्प कार्ड इसीलिए मैंने इनको बोला है। डेन व्याट की बात की जाए तो सिवाय पिछले मैच के जो पाकिस्तान के अगेंस्ट इन्होंने खेला, हर मैच में बंदी चली है और अच्छी प्लेयर है। मैं तो आपको बोलूँगा आप इन दोनों को टीम में हंड्रेड एंड वन परसेंट लो। उसके बाद एलिस कैप्सी है। एलिस कैप्सी का सीन ये है कि वो हिट और मिस टाइप वाली है, वो चलेगी तो बहुत बुरा मारती है और नहीं चली तो ज़्यादातर टाइम आउट हो जाती है। मोस्ट लाइकली ये ज़्यादातर आउट रहती है हालिया दिनों में, ठीक है। बस इनके पास प्लस पॉइंट होता है बॉलिंग बैकअप का, इस वजह से इंपॉर्टेंट बन जाती है। हैदर नाइट की बात करें, हैदर नाइट कभी भी आपको डिसअपॉइंटेड नहीं करेगी। अगर इस बंदी की बैटिंग आई ना, ये कभी भी डिसअपॉइंटेड नहीं करेगी, बहुत अच्छी प्लेयर है। चारों प्लेयर अच्छे हैं स्मॉल लीग के अंदर। कैप्सी थोड़ी रिस्की चॉइस में इसमें, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है।
आ, देखा जाए तो इंग्लैंड की पूरी टीम ही तगड़ी है भाई, इंग्लैंड के प्लेयर ही तगड़े सारे, लेकिन फिर भी वहाँ पे नीदा दार जैसी कुछ प्लेयर अवेलेबल है जो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बनती है। फ्रेया गेम की बात करें, बस ये स्मॉल लीग के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं बन पाती क्योंकि बैटिंग का इनका फिक्स नहीं होता और बॉलिंग का भी फिक्स नहीं होता है। बाकी उसके बाद यहाँ पे आएंगी Amy Jonas, wicket keeping section में काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगी। डेनियल गिब्सन ने पिछले मैच में 41 रन का स्कोर किया और बॉलिंग भी की, लेकिन बॉलिंग से विकेट लेस रही थी। एक्लिस्टन की बात करें, विकेट लिया था लेकिन उस मतलब जो है ना ज़्यादा विकेट नहीं ले पाई थी। लॉरेन बेल ने दो विकेट लिए थे पिछले मैच में जो पाकिस्तान के अगेंस्ट इन्होंने खेला था। ग्लेन ने चार विकेट लिए और ग्लेन का रिकॉर्ड पाकिस्तान के अगेंस्ट सबसे बढ़िया रहा है। सबसे ज़्यादा विकेट अगर किसी ने लिए है ना इंग्लैंड के बॉलर्स में तो वो ग्लेन ने लिए हैं। फिर डीन की बात करें, डीन भी एक अच्छी खासी बॉलर है और डीन जो है ना लेफ्ट हैंड लेफ्ट हैंडर जो प्लेयर होती है उनको तो टिकने नहीं देगी। और ये बेंच के प्लेयर है जिसमें नेट सी और ब्रंट कैप्टनसी की सबसे बेस्ट चॉइस है, लेकिन चांसेस जो है ना थोड़े कम रहने वाले खेलने के। पिछले मैच में देखिए यहाँ पे आपको बता देता हूँ, ये तीन प्लेयर बड़ी फ्लॉप रही थी और इस मैच में ये तीनों ही गेम चेंजर है, लेकिन इसका सिलेक्शन हाई है, इसका भी हाई है, इसका थोड़ा कम सिलेक्शन है, लेकिन ये ही इस मैच की सबसे बड़ी गेम चेंजर प्लेयर बनने वाले। ध्यान रखना, बाद में आप पछताओगे अगर आपने इनको ड्रॉप किया तो। एमी जोनस की बात करें, विकेट कीपिंग सेक्शन में पाकिस्तान की तरफ से अगर आप देखोगे ना तो उनमें सबसे ज़्यादा मतलब प्लेयर कोई अच्छे अवेलेबल है नहीं, तो जोनस आपके लिए एक डिफरेंशियल प्लेयर बनेगी, स्पेशली अगर इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो। गिब्सन की बात की जाए, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे, और इक्लेस्टन की बात की जाए तो ये भी आपको सेम काम करेगी, लेकिन आप बैटिंग के भरोसे मत लेना इनको, सिर्फ बॉलिंग के बेस पे लेना, क्योंकि मैं खुद इनको कैप्टन बॉलिंग के बेस पे बनाऊंगा। सेकंड टीम रहने वाली है पाकिस्तान की टीम, जो अदर टीमों से काफ़ी अच्छी है, लेकिन इंग्लैंड से अच्छी टीम ये नहीं रहने वाली। और मैं इनको है ना मतलब ये मान लो इस मैच में लगभग दो से ज़्यादा प्लेयर मैं इस टीम के नहीं लूँगा, या मैक्सिमम तीन, तीन से ज़्यादा तो मैं लूँगा ही नहीं, ये तो मेरा कंफर्म है। देखिए यहाँ से गुल फिरोज़ा और सिद्रा अमीन ओपन करेंगे, उसके बाद सदाब शम्स, फिर मुनीबा अली, फिर निदा दार, नेट परवेज, उसके बाद फातिमा सना, रमीन शमीम, उसके बाद तूबा हसन, वाहिद अख्तर और सादिया इकबाल। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है और ये बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग रहने वाली है। और अगर बात करें यहाँ से लेफ्टी राइटीज़ की, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए लेफ्टी राइटीज़ की अगर बात की जाए ना तो यहाँ पे आपको दिख ही रहा होगा यार, एल एच बी का मतलब लेफ्टी और आर एच बी का मतलब राइट हैंडेड, ठीक है। तो एकमात्र प्लेयर है यहाँ पे मुनीबा अली, और विकेट कीपिंग में ही आपको मिलेगी। तो एमी जोनस और मुनीबा अली में थोड़ा टक्कर का आंकड़ा रहेगा कि भाई किसको लिया जाए। मेरा सिंपल है, मैं मोस्ट लाइकली मुनीबा के साथ ही जाऊंगा, क्योंकि एक तो पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर बिल्कुल ख़त्म है और मुनीबा अली के पास जो है ना एक अच्छी चीज़ ये है कि वो भी सेम माइया बाउचर की तरह विकेट नहीं फेंकती है, और प्लस पॉइंट ये विकेट कीपिंग का बैकअप इनके पास भी रहेगा। जोनस को स्पेशली मैं तब जरूर ले सकता हूँ जब इंग्लैंड फर्स्ट बैटिंग करे, बॉलिंग करी मैं नहीं लूँगा, ये मेरी गारंटी है। उसके बाद यहाँ पे आ, सना वगैरह है। देखिए स्मॉल लीग की प्लेयर की बात करूँ ना जो इंपॉर्टेंट है, उसमें निदा दार फर्स्ट चॉइस होंगी विकेट कीपिंग में, क्योंकि एक प्लेयर तो लेना ही है, चाहे आप इंग्लैंड से ले लो चाहे कहीं से भी ले लो, तो वो मुनीबा अली हो जाएंगी। तीसरी में फातिमा सना और चौथी में सादिया इकबाल। बाकी जो प्लेयर है तूबा हसन वगैरह भी अच्छी है, लेकिन यहाँ जो है ना स्पिनर के लिए मतलब ज़्यादा अच्छी खासी हेल्प नहीं है। अब आप बोलोगे यार ज़्यादा हेल्प नहीं है, तो ये जो अपनी सारा ग्लेन है, उन्होंने कैसे चार विकेट लिए? मेरे भाई सारा ग्लेन अलग लेवल की प्लेयर है, वो ऐसी प्लेयर है जो अच्छी बॉलिंग करके एक विकेट भी ना ले, बहुत शानदार बॉलिंग कर लेगी लेकिन हो सकता है विकेट ना मिले। बहुत बार ऐसा हुआ भी है ग्लेन के साथ, और कई बार ऐसा होता है कि अनएक्सपेक्टेडली वो तीन तीन चार चार विकेट ऐसे लेती है जैसे कि सामने वाले जो अदर बॉलर होते हैं ना स्पिनर, उनको लगता है कि भाई ये तो पूरा स्लो विकेट हम भी ले लेंगे, लेकिन उनकी पिटाई होती है। तो ये चीज़ रहने वाली है ग्लेन के साथ। ग्लेन एक अलग लेवल की प्लेयर है, ठीक है। बाकी यहाँ पर स्पिनर को ज़्यादा हेल्प नहीं मिलती, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। हाँ ये है कि अगर टीम प्रेशर में आ गई तो फिर उस केस में बंडल्स में विकेट जाते हैं, वो उसमें कोई डाउट भी नहीं है। प्रेशर में आए ना टीम तो फिर बंडल्स में hundred and one percent wicket जाएंगे। उसके बाद यहाँ से वाहिदा और सादिया पावर प्ले में आएंगे। डेथ ओवर्स में इनके साथ जो है ना सादिया इकबाल, फातिमा और रमीन शमीम आने वाली है। अब यहाँ से प्लेयरों की बात की जाए तो ज़्यादा प्लेयरों का रिकॉर्ड अच्छा है नहीं, आप स्क्रीन पे देख सकते हो सारे प्लेयर टोटली फ्लॉप रही है अगेंस्ट पाकिस्तान। बाकी उसके अलावा आप देखोगे अच्छे इस रिकॉर्ड की तो वो फातिमा से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, स्पेशली फातिमा ने बॉलिंग करी तो, वरना नीदा दार तो देखिए एकमात्र ऐसी प्लेयर है जिनको आप ड्रॉ भी नहीं कर सकते हो, चाहे बस्ट फर्स्ट बैटिंग हो पाकिस्तान की या बॉलिंग हो। बाकी ये और दो प्लेयर है जिसमें सादिया थोड़ी डिफरेंशियल प्लेयर का काम कर सकती है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो भी। बाकी पिछले मैच में आप देखोगे सबसे ज़्यादा स्कोर था 35 जो कि सदाब शम्स ने किया। बॉलिंग में देखोगे वाहिदा अख्तर को दो विकेट मिले, तुबा हसन को एक विकेट मिला और सादिया इकबाल को भी दो विकेट मिले। अब देखिए टीम की बात करें ना, उससे पहले मैं आपको याद दिला दूं, मेरी फाइनल टीम जो है ना वो टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। तो जिन लोगों ने हमारा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहां से आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि टॉस के अकॉर्डिंग टीम बनेगी उसमें कोई डाउट नहीं है। या आप सबको पता है जिस बंदे ने टॉस के हिसाब से टीम बनाई वो ज़्यादातर मैच को जीतता ही है। तो मेरी टीम जो है ना फाइनली टेलीग्राम पे आएगी, तो वो आपको ज्वाइन करना है। कमेंट में भी लिंक अवेलेबल है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक अवेलेबल है। और उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक तो कर ही दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस मिले। टीम बता देता हूँ मैं आपको जो मेरी इस मैच के लिए स्मॉल लीग में रहने वाली है। मैं फिलहाल के लिए जो टीम बना रहा हूँ ना वो इंग्लैंड की फर्स्ट बॉलिंग के बेस पे बना रहा हूँ। मैं आपको बता दूँ इंग्लैंड ने बॉलिंग करी ना मज़ा आ जाएगा, जेन्युइनली कह रहा हूँ। लेकिन इंग्लैंड ने बैटिंग करी तो थोड़ा सा गेम फंसेगा, उसके इसमें इन्वेस्टमेंट भी कम करना है। तो मैं फिलहाल के लिए इंग्लैंड की बॉलिंग के बेस पे टीम बना रहा हूँ। और अगर कोई प्लेयर मेरी नहीं खेलती है ना तो उसके इसमें चेंजेस आपको करने हैं। पिछले मैच में 95 पॉइंट दिए थे एमी जोनस ने, आप चाहो तो जोनस के साथ जा सकते हो, बट फिलहाल मैंने मुनीब अली को लिया हुआ है। बैटिंग की बात की जाए तो यहाँ से यहाँ मैंने लिया हुआ माहिया बाउचर को, डेनियल वियाट को, उसके बाद अजय ऑलराउंडर सेक्शन में नीदा दार, फातिमा। फातिमा को मैं मोस्टली तभी लूँगा जब पहले बॉलिंग होगी, ये बैटिंग होगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ से डीन और डैनियल गिब्सन, बॉलिंग में आप आओगे इक्लिस्टन, लोरेन बेल और एक प्लेयर सारा ग्लेन। मैं पाकिस्तान के बॉलर्स पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दूंगा। बाकी हाँ मैंने लिया हुआ तो है एक प्लेयर, वो फातिमा सना, लेकिन ये है ना बॉलिंग नहीं बल्कि बैटिंग से भी अच्छी पॉइंट देती है। ये मेरी लगभग फाइनल टीम है। आप चाहो ना विकेट कीपिंग चेंज करके आप एमी जोनस के साथ जा सकते हो, कोई बड़ी दिक्कत नहीं है।
एमी जोनस भी एक अच्छी प्लेयर है, आप बिल्कुल ले सकते हो, मतलब बिल्कुल दोनों एक लेवल की प्लेयर है। बस मैंने थोड़ा सा एक्सपेक्ट किया है कि ये बैटिंग इनकी आएगी और जोनस की मोस्टली बैटिंग नहीं आती है, स्पेशली जब टीम इंग्लैंड बॉलिंग कर रही है और सामने कोई अच्छी टीम ना हो तो स्कोर कैसे होगा। इसलिए मैंने बस थोड़ा सा एडवांटेज लिया है कि बैटिंग इनकी आ जाएगी। और विकेट कीपिंग में तो भाई लक फैक्टर वाला कॉल है। बात करें कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो कैप्टन मैं इक्लिस्टन के साथ जाऊंगा क्योंकि डेथ में आती है। और और मैं आपको ये भी बता दूं, डेथ ओवर्स की ये स्पेशलिस्ट बॉलर है और सामने देखोगे ज़्यादा अच्छी प्लेयर है नहीं खेलने लायक, तो मैंने इनको कैप्टन से दी हुई है। अब वीसी में मैं खुद भी थोड़ा कंफ्यूज हूँ कि जाऊँ किसके साथ। वीसी के लिए ऑप्शन में देखिए निदा डार सबसे सेफ चॉइस है, जो ओपोनेंट की हो सकता है कैप्टन भी हो, लेकिन उसके अलावा अगर आप देखोगे ना तो थोड़ी रिस्की तो है। लोरेन बेल जो पावर प्ले और डेथ दोनों ऑप्शंस में बॉलिंग करते हुए आपको नजर आएगी, आप इनके साथ भी एज ए वाइस कैप्टन जा सकते हो। बट मेरी जो वीसी है फिलहाल के लिए वो निदा डार रहने वाली है। ये फिलहाल मेरी डेमो टीम है और बाकी जो मेरी टीम में चेंजेस होंगे मैं टेलीग्राम पे आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। डिस्क्रिप्शन के लिंक से टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल टीम तो यार उसी के हिसाब से बनेगी ना कि कौन सी टीम टॉस जीती है, बैटिंग कौन कर रही है। और कई बार तो ऐसा हो जाता है कहीं नए नए प्लेयर आ जाते हैं, है ना, जैसे मान लो नेट सिवर ब्रंट खेल ली तो क्या होगा, फिर तो पूरी टीम चेंज होगी। तो ये है, तो आपको है ना टीम अगर फाइनल देखनी है ना तो टेलीग्राम को ज्वाइन करना ही पड़ेगा। ज़्यादा काम तो है ही नहीं ना, कमेंट में लिंक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। बिल्कुल फ्री टीम है, कोई पैसे वैसे मैं आपसे ले नहीं रहा हूँ। तो फिलहाल तो यही था इस वीडियो में, और बाकी आपका काम है आप टेलीग्राम ज्वाइन करना, ज्वाइन कर लेना, ठीक है। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।